सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रियलमी और पोको की तरफ से। रियलमी का C11 जिसकी कीमत है साढ़े सात हज़ार, दूसरी तरफ है Poco C3, ये भी आपको इसी रेट में मिलता है साढ़े सात हज़ार में। तो दोनों का प्राइस सेम है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं Realme C11 के साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले एक दिया गया है मिनी बॉक्स, जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, कवर इसके साथ आपको नहीं मिलता। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। बाकी टाइप सी केबल तो इसके साथ आपको नहीं दी गई, अगर होती तो काफ़ी अच्छा रहता। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में काफ़ी बड़ा चार्जर, लेकिन इसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है, लुक वाइज काफ़ी बड़ा है। बाकी दोस्तों चार्जर आपको दस वाट का ही मिलता है सिंपल। तो ये सारा सामान आपको मिलता है Realme C11 के साथ साढ़े सात हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको काफ़ी अच्छे ही दिए गए हैं, क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, चार्जर की भी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और डेटा केबल की भी। बस कमी यही है इसके साथ अगर टाइप सी केबल होती तो काफ़ी बढ़िया रहता। चलिए देखते हैं फिर भी अगर आप इतने ही पैसे Poco C3 पे खर्च करते हैं साढ़े सात हज़ार, तो उसके साथ आपको इसी कीमत में क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं C3 को, इसमें आपको सबसे पहले रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं एक मिनी बॉक्स दिया गया है, जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, कवर इसके साथ भी आपको नहीं मिलता। इसके बाद दी गई है एक ब्लैक कलर में डेटा केबल, ये भी एक टाइप सी केबल नहीं है, USB to micro USB cable दी गई है दोनों ही मोबाइल्स के साथ। बाकी बिल्ड क्वालिटी इसकी थोड़ी सी और ज़्यादा बेटर है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट वही मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये भी सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है। दोनों ही मोबाइल्स के साथ आपको दस वाट का ही चार्जर मिलते हैं, क्योंकि कीमत काफ़ी कम है, सिर्फ साढ़े सात हज़ार। फिर भी दोस्तों बॉक्स के कंटेंट्स एक जैसे तो दिए गए हैं आपको इन दोनों में, लेकिन मुझे थोड़ा सा बिल्ड क्वालिटी को लेकर ज़्यादा बेटर लगा Poco C3 ही, क्योंकि इसकी डेटा केबल की जो बिल्ड क्वालिटी है और चार्जर की वो ज़्यादा बेटर लगी मुझे Realme C11 के चार्जर और डेटा केबल से। तो इस चीज़ में थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है Poco C3, बाकी इतना बड़ा फ़र्क नहीं है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, तो स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं इनके दोनों के बैक पैनल पे। डिज़ाइन की क्वालिटी के अंदर दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, लेकिन दोस्तों फिर भी डिज़ाइन के अंदर काफ़ी बड़ा फ़र्क है। इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको C11 का डिज़ाइन बहुत अच्छा मिल जाता है Poco C3 के डिज़ाइन से। ग्रीन कलर आप देख सकते हैं इसका काफ़ी अच्छा लग रहा है। Poco C3 का ब्लू कलर आपको काफ़ी सिंपल ही मिल जाता है। डिज़ाइन के अंदर इन दोनों मोबाइल्स में C11 ज़्यादा अच्छा है C3 से। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो Poco C3 में आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका पाँच मेगापिक्सल का।
रेट के हिसाब से इसके अंदर आपको कैमरे की परफॉर्मेंस नॉर्मल ही मिलती है। बाकी दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया, आप इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। दूसरी तरफ रियलमी के C11 में आपको पीछे दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा दो मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा इसका भी पाँच मेगापिक्सल का है। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर भी आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल ही मिलती है और इसके अंदर भी वही कमी है, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर भी आपको नहीं दिया गया। दोस्तों अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं कैमरे को लेकर तो आपको इन दोनों में दिक्कत नहीं होगी, दोनों ही मोबाइल्स कैमरे को लेकर नॉर्मल ही हैं। फिर भी थोड़ा सा आपको ज़्यादा बेटर कैमरा दिया गया है Poco C3 में। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों इन दोनों में ज़्यादा बढ़िया है डिज़ाइन को लेकर C11 ही रियलमी का, और मुझे यही मोबाइल ज़्यादा पसंद आया। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ एक जैसा दिया गया है, साढ़े छः इंच का। डिस्प्ले साइज़ के अंदर आपको दोनों मोबाइल सेम मिल जाते हैं। 6.5 इंच की डिस्प्ले दी गई है दोनों के अंदर, और इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको I P S H D plus display मिलती है। इस चीज़ के अंदर भी दोनों एक जैसे हैं, फिर भी एक्चुअल में डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर कौन सा मोबाइल ज़्यादा अच्छा है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों के अंदर आपको ऐप ड्रॉअर दिया गया है। यूज़र इंटरफेस को लेकर मुझे ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे। बाकी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। अब डिज़ाइन आपको एक जैसा दिया गया है नॉच वाला, दोनों के अंदर आपको नॉच मिल जाती है एक जैसी। एजिस बेजल्स भी आपको लगभग बराबर ही दिए गए हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप कलर्स देखेंगे, डिस्प्ले के ब्राइटनेस देखेंगे तो वो आपको ज़्यादा बेटर दिए गए हैं Poco C3 की डिस्प्ले में। वैसे तो कलर्स दोनों के डिस्प्ले के अंदर आपको नॉर्मल ही दिए गए हैं, ब्राइटनेस थोड़ी सी कम है दोनों के अंदर, लेकिन आप देख सकते हैं इन दोनों में कलर्स के अंदर फ़र्क है। Poco C3 की डिस्प्ले थोड़ी सी ज़्यादा बेटर है Realme C11 की डिस्प्ले से। इस चीज़ में इसके अंदर आपको फ़र्क मिल जाता है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे मिलती है। अच्छी चीज़ यह है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। थोड़ा सा आपको और ज़्यादा स्लिम मिल जाता है Poco C3 Realme C11 से। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। हेडफोन जैक आपको Poco C3 में ऊपर की तरफ मिलता है, Realme C11 में नीचे की तरफ। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन दिया गया है दोनों के अंदर। Poco C3 में आपको लेफ्ट साइड पर मिल जाता है हेडफोन जैक। इसके अलावा दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स की कीमत भी सेम है, साढ़े सात हज़ार। दोनों में दी गई है बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। Realme C11 में रैम आपको मिलती है दो G B, Poco C3 में है तीन जी बी। Poco C3 में आपको बत्तीस जी बी में से फ्री मेमोरी दी गई है तकरीबन इक्कीस जी बी के आसपास। Realme C11 के अंदर आपको मिल जाती है उन्नीस जी बी के आसपास, तो तकरीबन दो जी बी आपको और ज़्यादा मिल जाती है Poco C3 के अंदर। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन मिल जाता है, इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो बैटरी भी आपको दोनों में पाँच हज़ार एम एच की दी गई है।
एक दिन का बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाता है, बैटरी में दोनों बढ़िया हैं। बाकी दोस्तों टाइप सी पोर्ट तो दोनों के अंदर नहीं दिया गया, ये दोनों में कमी है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो इन दोनों के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी थर्टी फाइव। तो अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छी चाहिए, तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको प्रोसेसर नॉर्मल ही दिए गए हैं। ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल यूज़ के हिसाब से हैं। अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस ही बहुत अच्छी चाहिए, तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको दिक्कत होगी, नॉर्मल यूज़ के अंदर आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं फिर भी आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए कौन से नहीं। तो क्योंकि इनकी कीमत काफ़ी कम है, सिर्फ साढ़े सात हज़ार, तो आपको दोनों में लगभग एक जैसे ही खूबियाँ मिल जाती हैं। ये दोनों ही मोबाइल्स लगभग एक जैसे ही हैं। बाकी कुछ चीज़ों में Realme C11 थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है और कुछ चीज़ों में Poco C3। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो इन दोनों मोबाइल्स में आप Poco C3 खरीदिएगा। डिस्प्ले के कलर्स इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। और अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो भी आप Poco C3 खरीदिएगा। इसके अंदर आपको कैमरा थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा दिया गया है Realme C11 से। लेकिन दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो आप Realme C11 ही खरीदिएगा। इसके अंदर आपको डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। लुक वाइज ये मोबाइल ज़्यादा अच्छा लगता है Poco C3 से। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी और प्रोसेसर, तो इस चीज़ के अंदर तो दोनों नॉर्मल हैं, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। बैटरी भी दोनों में अच्छी है और प्रोसेसर भी आपको दोनों में नॉर्मल ही दिया गया है। तो प्रोसेसर के अंदर और बैटरी में दोनों अच्छे हैं, लेकिन इन दो चीज़ों के अलावा Realme के C11 में आपको डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, जो इसकी सबसे बड़ी खूबी है। वहीं दूसरी तरफ Poco C3 में आपको दो खूबियाँ ज़्यादा अच्छी मिलती हैं, एक तो डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी है और दूसरा इसके अंदर आपको कैमरा थोड़ा सा और बेटर दिया गया है। बाकी दोस्तों रेट के हिसाब से देखा जाए तो दोनों ही मोबाइल्स अपनी जगह बहुत अच्छे हैं। फिर भी अगर आपको डिज़ाइन ही अच्छा चाहिए तो आप C11 ले लीजिएगा Realme का, लेकिन अगर आपको कैमरा और डिस्प्ले थोड़ी सी ज़्यादा बेटर चाहिए तो आप Poco C3 खरीद सकते हैं। बाकी दोस्तों ये दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे मुझे, बस यही कमी लगी अगर फिंगरप्रिंट स्कैनर भी होता दोनों के अंदर तो काफ़ी अच्छा रहता। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको कौन सा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।